जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में सेना और आतंकवादियों की मुठभेड़ में तीन सैन्य अफसरों के साथ एक जवान भी शहीद हो गया है। सैन्य अफसरों की शहादत को लेकर पूरा देश आक्रोशित है। फूल सैयद चौराहे पर राष्ट्रीय हिंदू परिषद पाकिस्तान का झंडा और पोस्टर जलाए हैं। राष्ट्रीय हिंदू परिषद भारत के लोगों ने प्रधानमंत्री से आग्रह किया है कि सुरक्षा कर्मियों की शहादत का बदला लिया जाए।
जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में सेना और आतंकवादियों की मुठभेड़ में तीन सैन्य अफसरों के साथ ही एक जवान शहीद हो गया है। सैन्य अफसरों की शहादत को लेकर पूरा देश आक्रोशित है। फूल सैयद चौराहे पर राष्ट्रीय हिंदू परिषद पाकिस्तान का झंडा और पोस्टर जलाया है। राष्ट्रीय हिंदू परिषद के लोगों ने प्रधानमंत्री से आग्रह किया है कि सुरक्षा कर्मियों की शहादत का बदला लिया जाए। पाकिस्तान आतंकवादियों का अड्डा बन गया है। पूरे विश्व को पाकिस्तान के खिलाफ कड़ा एक्शन लेना चाहिए।
आज हमने राष्ट्रीय हिंदू परिषद भारत के बैनर तले पाकिस्तान का पुतला नहीं, उसके पोस्टरों को आग लगाई है। और वजह यह है कि हमारे पाँच फौजियों को परसों जो शहीद किया है इन्होंने घात लगा के, पाकिस्तान आज जीत गया। जिस तरह से कैसे कि जिस तरह से जी ट्वेंटी अभी गया है, भारत के पीछे पूरा विश्व चला था, इसीलिए चला था। अगर आज विश्व को चुनौती दी है पाकिस्तान ने कि हमारा आतंकवाद जिंदाबाद और आपकी शांति वार्ता मुर्दाबाद, क्योंकि जिस तरह से आतंकवाद पे इन्होंने बात की थी कि आतंकवाद हम सहन नहीं करेंगे, ये रूस को, अमेरिका को, हिंदुस्तान को, जापान को खिलो चुनौती दी है पाकिस्तान ने। अगर आप पे रोक सके तो हमारे आतंकवाद को रोक दें, हम इसी तरह बम भी फोड़ेंगे, इसी तरह हम फौजियों को भी मारेंगे। अगर इन देशों में नेकवी नेकता या नेकवी शर्म बाकी है, या तो चूड़ी पहन ले ये देश, चाहे वो हिंदुस्तान हो, अमेरिका हो, चीन हो, चाहे रूस हो, जापान हो, या पाकिस्तान को 24 घंटे के अंदर जवाब दें।
जम्मू कश्मीर पुलिस ने अनंतनाग ज़िले में लश्कर ए तैयबा के दो आतंकवादियों को घेर लिया। माना जा रहा है कि दो से तीन आतंकी जंगल में छिपे थे। सुरक्षा एजेंसियों ने पूरे इलाके को घेरा और ड्रोन की मदद ली। यह इलाका घने जंगलों वाला था और आतंकी चोटी पर मौजूद थे। बुधवार शाम आतंकियों के हमले में कर्नल मनप्रीत सिंह, मेजर आशीष ढोंचक और जम्मू कश्मीर पुलिस के डिप्टी एसपी हुमायूं मुजामिल भट्ट शहीद हो गए थे। सूत्रों के मुताबिक आतंकियों की जानकारी मिलने पर सुरक्षा बलों ने उनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया था।
छोटे से पाकिस्तान ने पूरे विश्व को हिला रखा है। आज तो मुझे लग रहा है कि आतंकवाद जीत रहा है, शांति वार्ता। जो इनकी तोपें हैं, मिसाइलें हैं, सब दीपावली को पूजने के लिए रखी गई है। अगर इनमें दम है, या तो चूड़ियाँ पहन लें ये देश, या इस पाकिस्तान को जवाब दें। और हमने एक और ऐलान किया है, अगर हिंदुस्तान में कोई भी पाकिस्तानी चाहे इलाज के लिए आता है, चाहे किसी के लिए भी अगर हमारे संज्ञान में आएगा तो उस पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देने का काम राष्ट्रीय हिंदू परिषद भारत करेगा और उनको किसी भी तरह हिंदुस्तान की सरहद में नहीं घुसने देंगे।
आतंकियों के लिए सुरक्षा बलों पर यह हमला करना आसान था, क्योंकि वे चोटी पर ऐसी जगह थे जहां से नीचे से ऊपर की तरफ आते सैनिकों को देख सकते हैं। कर्नल मनप्रीत सिंह, मेजर आशीष ढोंचक और डिप्टी एसपी हुमायूं मुजामिल भट्ट जब आगे बढ़ रहे थे तो आतंकियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। उन्हें हेलीकॉप्टर से निकालने की कोशिश की गई, लेकिन गोलीबारी के बीच हेलीकॉप्टर वक्त पर लैंड नहीं हो सका। राष्ट्रीय हिंदू परिषद के पदाधिकारियों का कहना था कि पाकिस्तान लगातार आतंकी संगठनों की मदद कर रहा है। लश्कर जैश के आतंकी पाकिस्तान में बैठकर इन आतंकी संगठनों के शैडो संगठनों को ऑपरेट कर रहे हैं। राष्ट्रीय हिंदू परिषद के पदाधिकारियों ने विरोध जताते हुए फूल सैयद चौराहे पर पाकिस्तान का झंडा और पोस्टर जलाते हुए प्रधानमंत्री से आग्रह किया है कि सुरक्षा कर्मियों की शहादत का जल्द बदला लिया जाएगा। सी न्यूज के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।